तो चलिए, स्वागत है आपका Winners Academy प्रयागराज में। मैं समीर शुक्ला और आज हम लोग modal paper english ka लेके आए हैं, जो कि पेपर है और जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि बहुत सारे बच्चे ये नहीं जानते कि उन्हें पेपर में करना क्या है, कैसे क्वेश्चन पूछेगा, सबसे पहले कौन सा क्वेश्चन आएगा। तो मैं आपको बता देता हूं कि तीन घंटे पंद्रह मिनट का आपका ये क्वेश्चन होगा, पूरा पेपर होगा। मैक्सिमम सौ नंबर के नंबर जो होगा वो सौ नंबर का होगा आपका पेपर। और इंस्ट्रक्शन भी यहाँ पर पेपर में ऐसे ही दिया जाता है कि first fifteen minutes are allotted to the candidates for reading the question paper, यानी शुरुआत के पंद्रह मिनट जो है वो क्वेश्चन पेपर को पढ़ने के लिए दिए जाएंगे। उसके बाद है the paper is divided into four section. ये पेपर जो है वो A B C D section में डिवाइडेड है और सबके क्वेश्चन कंपलसरी है। All other questions are compulsory, यानी क्वेश्चन को करना कंपलसरी है। वहां पर भले ही और का सब सेंस दिया होगा, यानी अथवा का जरूर दिया होगा। अब देखिए, शुरुआत हमारा होगा सेक्शन ए, जिसे रीडिंग के नाम से हम जानते हैं, और सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने होगा, देखिए कितना बड़ा सा है ये हमारा अनसीन पैसेज होगा जो कि पंद्रह नंबर का होगा। ये कितने नंबर का होगा? ये आपका टोटल पंद्रह नंबर का होगा। पंद्रह नंबर याद रखिए, पंद्रह नंबर बहुत होता है। पंद्रह नंबर का होगा, जिसमें चार आपसे शॉर्ट आंसर पूछे जाएंगे, प्लस तीन आपसे वोकेबलरी पूछा जाएगा। आपको ये पूरा पढ़ना है, उसके अकॉर्डिंग आपको उसके क्वेश्चन जो लिखे हैं नीचे, ठीक है, मैं आपको दिखाई दे रहा हूं, इसमें जो क्वेश्चन लिखे हुए हैं देखिए, ठीक है, लिखा हुआ है क्वेश्चन यहाँ पर आंसर आंसर ब्रीफली लिखा हुआ है। तो इस क्वेश्चन का आपको आंसर क्या करना है, देना है, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर आपको देना है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा पढ़े दे रहा हूँ इसके बारे में कि ये जो पूरा हमारा जो टॉपिक है ये ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड है। ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड है कि कैसे ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ये दुनिया, ये भारत देश, किस तरह से जो दुनिया है वो परेशान हो रही है कार्बन, हाइड्रोकार्बन की वजह से, उसकी वजह से जो बारिश का समय पर ना होना, जो ग्लेशियर है उनका पिघलना, और जो बड़े-बड़े जो द्वीप महाद्वीप है जो बर्फों से ढके हुए हैं उनका बर्बाद होना, उनका पिघल जाना, इन्हीं से रिलेटेड है। तो आप इस पूरे पैसेज को पढ़िए, पूरे अनसीन पैसेज को पढ़िए, उसके बाद आप इसका जरूर मुझे आंसर भी आप जरूर दीजिएगा। आप अपने कमेंट सेक्शन में दीजिए, चाहे तो आप इसे कैसे भी करके दीजिए। देखिए पहला क्वेश्चन इसमें है, आप इसको अपने लॉजिकली यानी आप इसको थोड़ा सा सोशलिज्म के अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं कि how has human activity been chiefly responsible for increasing problem of global warming, यानी ग्लोबल वार्मिंग के कारण जो इंसान है वो सबसे बड़ा कारण क्यों है ग्लोबल वार्मिंग का। दूसरा है कि what are the problem the world is facing due to due to global warming, और वो क्या चीजें हैं, क्या प्रॉब्लम है जिससे ये पूरी दुनिया इस ग्लोबल वार्मिंग की वजह से परेशान है।
ठीक है, उसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर जो थर्ड आता है वो ये है कि how was global warming affected India, Bharat देश कैसे इस ग्लोबल वार्मिंग से अफेक्टेड है। और चौथा है कि how should India plan to cope with the danger of global warming, और भारत देश को कैसे इस ग्लोबल वार्मिंग के खतरे से बचना चाहिए। तो इन चारों का आंसर आप अपने शब्दों से भी लिख सकते हैं, आप इनमें से ढूंढकर भी इसका आंसर लिख सकते हैं, जिससे आपको चार में से चार नंबर मिल जाए अगर आप सही लिखते हैं। नहीं तो अगर आप बना के भी लिखते हैं तब भी आपको अगर दो दो नंबर भी एक क्वेश्चन पर मिलता है तो आपका समझिए कि ये चार क्वेश्चन जो तीन तीन नंबर के हैं आपको इसमें दो दो यानी आपको कहीं ना कहीं आठ नंबर जरूर मिल जाएगा। आठ नहीं तो सात, क्योंकि छोड़ने से अच्छा है, इनमें कुछ नहीं लिखने से अच्छा है कि आप बीच बीच से ही इनका कुछ उठाकर पॉइंट भी लिख देंगे तब भी आपको क्लियर हो जाएगा। अब देखिए वोकैबुलरी में कैसे पूछेगा कि the opposite of enormous, enormous शब्द का अपोजिट क्या होता है। देखिए इनॉर्मस यहां लिखा हुआ है, likely to be enormous and may cause a series of adverse effect. ठीक है, तो एनॉर्मस का जो अपोजिट होता है, एनॉर्मस का मतलब होता है विशाल, तो इसका जो अपोजिट होता है वो होता है टिनी। क्या होता है? टिनी होता है। उसके बाद है रॉटन मीन्स होता है सड़ा हुआ, क्रूअल मीन्स होता है निर्दयी, लार्ज मीन्स होता है बड़ा। तो यहाँ पर अपोजिट वर्ड मांगा है तो एनॉर्मस मीन्स विशाल, तो टिनी मीन्स होता है छोटा। उसके बाद opposite word of vigorous, vigorous means क्या होता है? बलशाली होता है। तो इसका जो अपोजिट वर्ड होगा वो वीक होगा, क्योंकि टॉल का मतलब लंबा, शॉर्ट का मतलब छोटा, स्मॉल का मतलब भी छोटा, तो यहाँ पर वीक वाला सेक्शन हमारा सही है। उसके बाद है the word sustained means, sustained का मतलब क्या होता है? तो सस्टेन्ड का मतलब होता है मेंटेन करना, यानी इसका जो मतलब सस्टेन्ड का होता है वो है मेंटेन करना, मेंटेन करना। अब इसका अगर आप लिखते हैं तो सीधा सीधा एक एक नंबर मिल जाएगा, तीन नंबर ये और आठ नंबर इधर से, तो आठ तीन ग्यारह नंबर आपको पंद्रह में से मिल जाएंगे बिना किसी डाउट के। ठीक है, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं अपने राइटिंग सेक्शन, जो हमारा सेक्शन बी होगा वो राइटिंग सेक्शन होगा। अब देखिए मैंने आपको इन सब में से, देखिए मैंने आपको कभी भी आर्टिकल या ऐसे कभी भी गलत नहीं बताया और हमेशा वही बताया है जो आपके पेपर में कई सालों से आ रहा है। जैसे वुमेन इन न्यू इंडिया आप इसमें से एक कर सकते हैं, या इस साइंस ब्लेसिंग और कर्स ये कर सकते हैं। देखिए टेररिज्म पर भी चैनल की प्लेलिस्ट पर मिल जाएगा, और game I like most, value of game, importance of game, E, ठीक है, तो ये आपका सी और ई मैंने आपको चैनल पे पढ़ाया है, बताया है। आप अभी जाकर उसके चैनल को प्लेलिस्ट पे जाइए और आप ऐसे आर्टिकल वाले में आप देख सकते हैं कैसे आपको मिल जाएगा, ऐसे और आर्टिकल वाले में आपको मिल जाएगा। ठीक है, उसके बाद देखते हैं write a letter to the editor. देखिए मैं हमेशा आपको बोलते आया हूं, हमेशा कहते आया हूं, और देखिए जो आपका आर्टिकल है वो भी दस नंबर का है, यानी पंद्रह दस पच्चीस। ठीक है, आप अच्छे से पढ़ाई करेंगे तो सारी चीजें हो जाएंगी, कोई बहुत बड़ा काम इसमें हमें नहीं करना। तो write a letter to the editor, देखिए लेटर टू एडिटर के बारे में मैंने आपको बहुत बार प्रेशर करके इंसिस्ट करके फोर्सफुली मैंने आपको कहा है कि लेटर टू एडिटर वाला सेक्शन तैयार रखिए, क्योंकि आपके पेपर में आएगा तो इसी में से आएगा और आपके सिलेबस में भी यही दिया है, कंप्लेंट लेटर या लेटर टू एडिटर, तो आपको तीसरा कोई पढ़ने की जरूरत ही नहीं। कुछ कंप्लेंट लेटर को तैयार रखिए, कुछ लेटर टू एडिटर तैयार रखिए, तब भी आपका काम हो जाना है, क्योंकि ये भी आपका 10 नंबर का होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और सेक्शन सी की तरफ। हम अपने सेक्शन सी जो होगा वो हमारा ग्रामर का होगा। सेक्शन सी ग्रामर का है और देखिए सबसे पहला चौथा जो क्वेश्चन होगा वो सेक्शन सी से स्टार्ट होगा ग्रामर का, कि change any one of the following sentence into indirect. अब इनडायरेक्ट में दोनों में से आप चाहे जो कर सकते हैं, दोनों के बारे में मैंने बताया है कि ही सेड तो he exclaimed with surprised that what a chance, तो यहां पर हो जाएगा कि he exclaimed with surprised at that a chance. या आप इसको छोड़कर ये कर सकते हैं कि ही सेड that, आई की चेंजिंग ही से करिए, ही हो जाएगा, मस्ट का मस्ट रहेगा, गो का गो रहेगा। ये भी आसान है, दोनों में से जो भी आप करना चाहे कर सकते हैं। उसका चौथे का बी है हमारा, जिसे सिंथेसिस नाम हम लोग देते हैं कि Ram is wise, Ram is gentle. Compound noun आपको पता होगा कुमुलेटिव सेंटेंस के बारे में, तो राम इज वाइस एंड, ठीक है, Ram is wise and gentle कर दीजिए कि not only Ram is wise but also Ram is gentle कर सकते हैं, Ram is wise as well as gentle, या both Ram is wise and, uh, gentle, दोनों में से कुछ भी। और एक ही करना है तो हम तो यहाँ दोनों बता रहे हैं। और कॉम्प्लेक्स वाला भी देखिए, टू टायर्ड टू आया तो he is so tired that he could not stand. तो दोनों आपको यहाँ पर देखिए, ये आपका रिमूवल टू वाला भी आपको यहाँ पर मिल रहा है, affirmative से निगेटिव वाले में भी यही बनता है। तो कहने का मतलब कई तरह से आप इसको बना सकते हैं, कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ा जाए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर सी जो हमारा है कि transform any on any one of the following sentence. देखिए यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन से रिलेटेड है और देखिए यहाँ पर सुपरलेटिव डिग्री के बारे में बताया जा रहा है, तो सुपरलेटिव डिग्री के बारे में भी मैंने बताया है। और it is time to look into the door passive voice, इसको तो मैं ऐसे भी बता सकता हूं कि it is time for the matter to be looked into, ये कर सकते हैं आप। या she is more intelligent than any other girl in the in the class, तो she is the most intelligent girl in the class, superlative degree. आप इसको सुनते रहिए और लिखते भी चलिए, क्योंकि क्वेश्चन ऐसे ही पूछे जाते हैं, कोई और क्वेश्चन नहीं पूछा जाता। अब यहां पर देखिए क्वेश्चन नंबर जो हमारा 4 का डी है, ये आपका सिंटैक्स चैप्टर से रिलेटेड है। ये भी आपका देखिए 2 नंबर का आएगा। ये कितने नंबर का आएगा? 2 नंबर का। ये वाला भी 2 नंबर का। इसमें पहला क्वेश्चन है, देखिए करेक्ट एनी टू, 4 लिखे हैं जिनमें से आपको 2 सही करना है। तो पहला तो आप देखिए सबसे पहला आज भी मैंने अपनी कोचिंग में पढ़ाया था और आपको भी ये पता होगा थर्ड वाला कि पोएट्रीज नहीं होता, पोएट्री होता है, और आर नहीं होता, इज होता है। तो हिज पोएट्री इज मिस्टिक होना चाहिए, पहली बात। और वेंट आउट फॉर वॉक I went out for walk नहीं होता, I went out to walk होता है। या पहला वाला भी कि kind man will pity on the, kind man will pity on the poor होता है। तो ये दोनों जो क्वेश्चन हमारे बनाए गए, पहला दूसरा, ये प्रीपोजिशन से है, तीसरा वाला नाउन से है, और चौथा वाला was some of the samples defective, ठीक है, वॉज एनी, यहाँ was any of the samples defective, ये हमारा सही वाला है, तो इसको कोई बात ही नहीं करनी हमें। तो चार, हमें दो ही बनाना था, दो में से हमने तीन आपको बताया। अब आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर आपको तैयार करने की किस टॉपिक की जरूरत है। सबसे पहला टॉपिक आपका तैयार होना चाहिए कौन सा, सिंटैक्स में नाउन और प्रीपोजिशन, इन दोनों को तैयार कर लेंगे तो आपको आपका काम हो जाएगा। उसके बाद है, अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव का ए शुरू हो रहा है कि any three of the following idiom phrases. Idiom phrases में देखिए, जैसे ऑल ग्रीक एंड लैटिन है, तो इसका भी मैंने लिखाया है, आप वीडियो देख सकते हैं। तो इसका मतलब होता है अनेबल टू अंडरस्टैंड या वेरी डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, समझने में कठिन होना। उसके बाद एट लार्ज है, एट लार्ज का मतलब क्या होता है, बहुत, यहाँ पर इसका छोड़िए, ये तो खैर अभी कंफ्यूजन में है। अ रेड लेटर डे यानी इंपॉर्टेंट डे, व्हाइट एलिफेंट यानी एक्सपेंसिव बट लेस यूज यानी अत्यधिक खर्चीला लेकिन उसका महत्व कम होना, फुल्स पैराडाइज तो ख्याली पुलाव पकाना यानी डे ड्रीमिंग करना। उसके बाद यहाँ पर फाइव का बी है कि एंटोनिम्स बताना है। डीप का क्या होता है एंटोनिम्स, डीप का होता है गहरा, तो यहाँ पर जो डीप का आप कर सकते हैं वो क्या करेंगे, डीप का मतलब गहरा, तो शैलो, शैलो जो इसको आप टॉप कर सकते हैं, क्रूअल का काइंड कर सकते हैं, बैरन का फर्टाइल कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है सिनोनिम से अलाउ का परमिट कर सकते हैं, डिनाई का रिजेक्ट कर सकते हैं, अबॉर्ट का ड्वेलिंग कर सकते हैं, D W E double L I N G dwelling, ठीक है। उसके बाद सब्सटीट्यूट वर्ड मांग रहा है कि a man whose wife is dead. ये सारी चीजें मैंने कराई हैं, सारी चीजें आपको चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी, वन बाय वन मैंने इनका नाम तक रखा है और नाम के हिसाब से बताया। उसके बाद है सब्सटीट्यूट वन वर्ड सब्सटीट्यूशन में क्या है, a man whose wife is dead तो विडोवर होता है, a man one who lives wholly on a vegetable food vegetarian होता है, child whose parents are dead orphan होता है, ये भी आपको पता है। उसके बाद नंबर पांचवे का ई आता है होमोफोन्स के बारे में कि ब्रेक और ब्रेक, तो इस ब्रेक का मतलब होता है तोड़ना और इसका मतलब होता है यहाँ पर जैसे देखिए ब्रेक इनटू होना चाहिए यहाँ पर तोड़ने के सेंस में, और ब्रेक जो होता है वो भी आपका एक तरह से तोड़ने का ही सेंस देता है। अब यहाँ पर देखिए पांच नंबर का, देखिए सब दो दो नंबर के रहे हैं, ठीक है, दो दो नंबर आपका सिर्फ और सिर्फ आपको एक एक शब्द लिखना है। वैसे इस बार का जो पेपर हमारा आया था उसमें आपको देख, आपने देखा होगा कि एमसीक्यू फॉर्मेट में था, तो इस बार भी एमसीक्यू फॉर्मेट में होगा, लेकिन उस एमसीक्यू फॉर्मेट को पूरा करने के लिए आपको पढ़ना है इन सबको। उसके बाद देखिए ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश है कि हम परिवर्तन के दौर में रह रहे हैं, किंतु ऐसी चीजें हैं जिनका स्थायित्व, ताजगी और आकर्षण कभी कम नहीं होता।
भारत एक ऐसा ही देश है, एक ही समय पुरातन और नवीन देश के नालंदा, तक्षशिला, विक्रमशिला जैसे विश्वविद्यालयों का समृद्ध इतिहास रहा। आज हमें तकनीकी के माध्यम से वर्तमान समस्याओं का समाधान कर भारत के प्राचीन गौरव को पुनर्-, पुनर्स्थापना करनी है। हमें पुनः विश्व में भारतीय ज्ञान की श्रेष्ठता सिद्ध करनी है और ऐसा तभी संभव है जब हम अतीत के स्वर्णिम पृष्ठों को पलटकर वर्तमान के संदर्भ में उन्हें योजित कर सके। अब देखिए ये 5 नंबर का है, इसे आप बिल्कुल बिल्कुल तुरंत आप इसको क-, अपनी कॉपी में लिखिए और मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें, टेक्स्ट करें, या आप जो है आप telegram पर भी मैसेज कर सकते हैं। मैं आपके इसको पूरा चेक करूंगा जरूर, आपको, आपको नंबर भी बता दूंगा और डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है तो कोई ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं। अब हमारा शुरू होता है सेक्शन डी, जिसको कहते हैं लिटरेचर वाला। अब आपको मैं बता देता हूं कि आपको पढ़ना क्या है और सिर्फ उतना ही पढ़ लेंगे, मैं गारंटी देता हूं कभी आप फेल नहीं हो सकते, कभी आपका नंबर कम नहीं आ सकता। मैं आपको बता देता हूं कि प्रोज सुनिएगा बहुत ध्यान, ध्यान से, प्रोज के शुरुआत के मात्र 3 चैप्टर का शॉर्ट आंसर लॉन्ग आंसर तैयार कर लीजिए, गारंटी देता हूं फंसेगा। जैसे देखिए, why did M Hamel blame for the ignorance in studies, M Hamel वाला चैप्टर द लास्ट लेसन का है, आप इसे तैयार कर सकते हैं। उसके बाद है यहाँ पर जो दूसरा हमारा है कि what was Douglas condition after getting escaped, जो ये डीप वाटर का चैप्टर है, और who was the rat trap seller, how did he make them, और उसे कैसे, रैट ट्रैप सेलर वाला है ये। अब देखिए इसमें आपको केवल दो करना था, एनी ऑफ द टू करना था, तीनों आपको मैंने बताया है, कराया है, लिखाया है, जैसे भी आप चाहें उस हिसाब से आप इसे पढ़ सकते हैं। आठवां देखिए क्या है हमारा कि एनी आंसर एनी, ये लॉन्ग आंसर का है, तो what incident did, did Douglas face at the pool, देखिए डीप वाटर का आ चुका है कि नहीं, और how was Gandhi ji able to influence lawyers, give instance, और ये आपका इंडिगो चैप्टर का है, ठीक है, दोनों आपको बताया है, सब लिखाया है, आप उसे भी देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 है ये हमारा, ये सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड तो वो रहेगा हमारा, इसे हम बोलते हैं स्टैंजा बेस्ड क्वेश्चन आंसर, या एक आपको 4-5 लाइन की पोएट्री की लाइनें दी जाएंगी और उनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा। जैसे what is a joy forever, तो a thing of beauty is a joy forever, पहला आंसर मिला। What will happen with the, with a thing of beauty, क्या होता है, तो it will never it will never, it will never, uh, uh, pass into nothingness, ठीक है, इट इज ऑलवेज लवली, कुछ भी आप बनाकर लिख सकते हैं। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 है कि what will a thing of beauty provide us, क्या चीजें देती है, तो three dreams, health, quiet breathing, answer मिल गया हमें तुरंत। इसे भी मैंने कराया है अ थिंग ऑफ ब्यूटी का, मैंने स्टैंजा बेस्ड क्वेश्चन आंसर कराया, वो भी आप देख सकते हैं। और करके दिया है, यानी दो ऑप्शन में से एक आपको when aunt is dead, aunt Jennifer's tiger वाला है, ये भी मैंने कराया है, इसे भी आप जरूर देखें। उसके बाद है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 10 जो आएगा वो 4 नंबर का होगा। और देखिए जो पोएट्री वाला है ये आपका, जो पोएट्री वाला है ये आपका 6 नंबर का होगा, और जो लॉन्ग आंसर है वो 7 नंबर, देखिए लॉन्ग आंसर 7 नंबर का है, पोएट्री 6 नंबर की है, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा जो सेंट्रल आइडिया है चार नंबर का है, keeping quiet, Aunt Jennifer Tiger, a thing of beauty. इसको भी मैं गारंटी देता हूं कि शुरुआत के बस आप दो याद रखिए, शुरुआत के केवल दो, दो नहीं तीन कर दीजिए, गारंटी देता हूं। उसके अलावा चौथा पांचवा छठवां नहीं पढ़ने की जरूरत, गारंटी के साथ। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा, ये हमारा सप्लीमेंट्री से, ये भी इसके बारे में बता देता हूँ। शुरुआत के मात्र तीन चैप्टर याद रखिए, द, द टाइगर किंग याद रखिए, थर्ड लेवल याद रखिए, और उसके अलावा बस यही दो। और ये तो मिस्टर लैम या यानी on the face of it वाला है, who was psychiatrist, Sam was psychiatrist था, और what did he tell about the third level, ये सब बताया। Who was Claire, why was Jack worried about her, ये भी बताया था, और हु वाज मिस्टर लैम, ठीक है, ये भी, ये दोनों क्वेश्चन हमारे on the face of it से है। उसके बाद इसका लॉन्ग आंसर देखिए, ये आठ नंबर का है, सप्लीमेंट्री आठ नंबर का शॉर्ट आंसर रहेगा और सात नंबर का लॉन्ग आंसर। तो देखिए, give a character sketch of Derry या what did astrologer tell when the tiger king was born. तो मैंने आपको कहा है, बताया है कि शुरुआत के केवल तीन चैप्टर याद रखिए, आपका पूरा काम हो जाना है। तो ये था आपका पूरा एक मॉडल पेपर जो आपके यूपी बोर्ड के हिसाब से मैंने यहाँ रखा है और इसे भी मैंने डाउनलोड किया है, बताया है। फिर आज के लिए इतना ही, थैंक यू। और प्लीज दोस्तों को जरूर शेयर करिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बहुत जल्दी आपको नोट्स मिल जाएगी एक तारीख से, मैं बताऊंगा कैसे ले सकते हैं, आपको क्या करना होगा नोट्स को पाने के लिए। फिर आज के लिए इतना ही, थैंक यू।